Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे एसबीआई कार्ड के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स के बारे में, बट उससे पहले एसबीआई कार्ड के बिजनेस को समझते हैं। देखो, एसबीआई कार्ड जो है यहाँ पे एसबीआई की आर्म है एंड इनका बिजनेस है क्रेडिट कार्ड्स का। क्रेडिट कार्ड्स क्या होते हैं? क्रेडिट कार्ड्स बेसिकली उसके यूजर को अनसिक्योर्ड लोन प्रोवाइड करवाते हैं according to their CIBIL and काफी सारे अदर मेट्रिक्स होते हैं जो वो चेक करते हैं before issuing a credit card. अगर आप किसी भी बैंक के कस्टमर हैं, पुराने कस्टमर हैं एंड आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट्स अच्छे हैं, तो depending on your need and depending on your wants यहाँ पे आपको कंपनी जो है एक क्रेडिट कार्ड ऑफर करती है। जनरली वांट्स के केस में कम मिलता है, बट नीड्स के बेसिस पे आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। इसमें भी दो चीजें होती है जो यहाँ पे आपको देखने वाली होती हैं। एक होता है कि यहाँ पे जो कार्ड्स होते हैं वो इशू किए जाते हैं सैलरीड पर्सन को, एंड अगर कोई जना बिजनेस के अकॉर्डिंगली कार्ड लेना चाहता है तो उनका जो प्रोसेस है वो कंपैरेटिवली अलग होता है एंड उनके जो क्राइटेरिया होते हैं वो अलग होते हैं। तो वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो यहाँ पे आपको समझना है। अब देखिए, क्रेडिट कार्ड्स के बिजनेस के अंदर कंपनी कैसे पैसा कमाती है उनको समझते हैं। जनरली आप एक चीज नोटिस करोगे क्रेडिट कार्ड्स के केस के अंदर, अगर आप टाइमली पेमेंट कर रहे हैं तो आपको कोई भी एडिशनल चार्ज यहाँ पे नहीं देना होता है, despite on a few things like अगर आप यहाँ पे पेट्रोल भरवाते हैं तो वो कंपैरेटिवली महंगा पड़ता है, वो भी एक सर्टेन अमाउंट पे होता है। साथ ही में अगर आप कैश विड्रॉ करते हैं तो वो थोड़े से प्रॉब्लम्स होते हैं, बट जनरल यूसेज में अगर आप यूज कर रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एंड अगर आप टाइम से बिल भर रहे हैं तो आपको उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं देना होता है। तो अनसिक्योर्ड लोन होने के साथ साथ में ये एक ऐसा अमाउंट है जिसपे आपसे कंपनी इंटरेस्ट भी नहीं लेती है। हाँ, क्रेडिट कार्ड कंपनीज पैसा कैसे कमाती है? एक कंपोनेंट होता है फीस का। यहाँ पे क्रेडिट कार्ड इशू करने पे हर एक कंपनी की फीस होती है जिससे कंपनी पैसा कमाती है। सेकंड होता है पार्टनर्स एंड थर्ड होता है सबसे इंपॉर्टेंट, कोई भी जना अगर डिफॉल्ट कर रहा है अपने पेमेंट्स पे या फिर अपने पेमेंट्स को कन्वर्ट करा रहा है ईएमआई पे क्रेडिट कार्ड के थ्रू ही, तो उसको जो है एक अच्छा इंटरेस्ट यहाँ पर देना पड़ता है जिससे कंपनी अच्छा पैसा बनाती है। एंड ये मोस्ट ऑफ द केसेस में होता है, काफी सारे यूजर्स जो है यहाँ पे डिफॉल्ट कर जाते हैं या फिर अपने पेमेंट्स को अगर पेमेंट बड़ी हो गई है तो उससे यहाँ पे ईएमआई में कन्वर्ट करवाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे कंपनी जो है पैसा बनाती है। एसबीआई कार्ड्स ने वैसे बहुत ही अच्छी स्ट्रैटेजी लगाई है जिससे इनको नए यूजर्स काफी तेजी से और काफी जल्दी मिल रहे हैं। नए स्ट्रैटेजी मतलब मल्टीपल आउटलेट्स, पेट्रोल पंप जैसे आउटलेट्स पे, मॉल्स जैसे आउटलेट में इन्होंने अपना एक स्टोर लगाया है छोटा सा, जो काफी सारे कस्टमर्स को रीच आउट करता है and instantly credit card issue कर देते हैं। आइए एक बार क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स नंबर को देखते हैं। दिसंबर 2023 में हमें 4600 करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू देखने को मिला एंड वहीं दिसंबर 2022 में क्लोज टू 3500 करोड़ था। तो सर्टेनली आप एक अच्छा जंप देख सकते हैं। साथ ही में इंडिया में जैसे जैसे पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम बढ़ेगी एंड लोगों को यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का यूसेज रियलाइज होगा तो सर्टेनली हम देखेंगे कि क्रेडिट कार्ड के यूजर्स हमें बढ़ते हुए नजर आएंगे। मार्जिन यहाँ पे थोड़े से हैम्पर होते हुए नजर आए हैं, बट देखो स्टैंडर्ड डेविएशन के अंदर ही है हमारे। 16% दिसंबर 2022 में था, वो कम होकर 14% हुआ, तो 2% का जो है वो डेविएशन रहता ही है। तो ये कोई ऐसा पॉइंट नहीं है जिसमें आपको देखना चाहिए, बट ये एक हेल्दी पॉइंट ही है कि मार्जिन जो है एक डेविएशन के अंदर ही रहे हैं। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो 509 करोड़ से बढ़ के 500।
करोड़ तक जाता हुआ नजर आया है। एनुअल लेवल पे भी अगर आप देखोगे तो ग्रोथ जर्नी टॉप लाइन जिस तरीके से बढ़ रही है वो बहुत जबरदस्त है। सर्टेनली बॉटम लाइन थोड़ा सा कैचअप करने में टाइम लेती ही है। देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं इस कंपनी की ग्रोथ की तो ग्रोथ जर्नी बहुत अच्छी है, बट डिस्पाइट दैट यहाँ पे कंपनी जो है कुछ प्रॉब्लम्स को फेस करता है। जैसे नंबर वन, यहाँ पे जो दूसरे बैंक्स हैं उनके पास में जो ऑफर्स है, जो उनकी रीच है वो कंपैरेटिवली हायर है as compare to SBI cards. वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो यहाँ पे आपको समझना है, एंड वही एक मेजर कॉम्पिटिटिव फैक्टर है यहाँ पे, क्योंकि इन्हें अपने कार्ड्स में ऐसा कुछ अलग ऑफर करना पड़ेगा जिससे यूजर्स जो है इनके कार्ड पे शिफ्ट करें, तो वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आपके स्क्रीन पे आप कंपनी का डिविडेंड एंड साथ ही में नया अपडेटेड शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आ रहा होगा। हमने सोचा इन डेटा पॉइंट्स को आपके लिए ऐड किया जाए। विद दैट सेड, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आपको पसंद आया तो, and I will see you guys in the next one.